हेलो, गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPCG 176, ठीक है, इसका प्रीवियस ईयर के Question Paper को देखेंगे। और इस वीडियो में मैं आपको हिंदी मीडियम और हिंदी मीडियम के साथ साथ इंग्लिश मीडियम दोनों में मैं आपको Question Paper दिखाने वाला हूं। और आपकी सबसे पहले हिंदी मीडियम में देखेंगे BPCG 176। अरे जो आपका Question Paper है जून 2023 का है। टोटल इसमें मैं आपको तीन चार साल की Question Paper दिखाने वाला हूं। तो देखिएगा आपका क्या है BPCG 176, ये आपकी बुक है। लिंग मनोविज्ञान यानी जेंडर साइकोलॉजी का ये आपकी बुक रहेगी। इसका जो एग्जाम होता है हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है, सौ नंबर का पेपर होता है। ये ऑनर्स वाले जो स्टूडेंट होते हैं उनके पास होता है और जो बीए के बच्चे हैं दोनों के पास होता है। ये ऑनर्स में भी चलता है और विदाउट ऑनर्स में भी चलता है। बाकी बीए में जो चलेगा वो थर्ड ईयर में चलेगा और भी प्रोग्राम में पेपर हो सकता है। देखिएगा तीन घंटे का आपका एग्जाम होगा, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें तो आपको क्या होता है कि पांच क्वेश्चन करने रहते हैं, चार चार क्वेश्चन के दो दो पार्ट हैं और उसमें से आपको दो दो क्वेश्चन करने रहते हैं, यानी टोटल पांच क्वेश्चन लिखना है। और सभी जो क्वेश्चन है बीस बीस नंबर के होते हैं। कितने कितने नंबर के होते हैं? बीस बीस नंबर का क्वेश्चन आता है और चार सौ शब्द लिखना रहता है एक क्वेश्चन को, यानी चार से पांच पेज में क्या होगा इसको लिखना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या क्या है उसको देख ले, पार्ट वन में देखिएगा। क्वेश्चन सारे नोट डाउन कर लेना क्योंकि क्वेश्चन रिपीट बहुत ज्यादा होते हैं और इनको आप जरूर एक बार पढ़ के जाइएगा। पहला क्वेश्चन देखिएगा, आत्म संप्रत्यय क्या है? आत्म मूल्यांकन और विनिमन में लिंग भेद की चर्चा कीजिए। यानी आत्म संप्रत्यय, आत्म मूल्यांकन, विनिमय, ये आपको बताना पड़ेगा। इसमें लिंग भेद पर चर्चा करने और बीस नंबर का क्वेश्चन सारे रहने वाले हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, सामाजिक कारकों में लैंगिक अंतर पर चर्चा कीजिए जो स्वास्थ्य में असमानताओं का कारण बनते हैं। बीस नंबर का क्वेश्चन हो गया। इसमें आपको क्या बताना है, सामाजिक संबंधों में लैंगिक अंतर क्या होता है और स्वास्थ्य और असमानता का कारण कैसे बनता है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, मित्रता को परिभाषित कीजिए। मित्रता क्या होती है इसको परिभाषित करना है। बचपन से लेकर के किशोरावस्था तक मित्रता का, यानी बचपन से लेकर के कर भैया बचपन से लेकर के किशोरावस्था तक, यानी कहने का मतलब यानी एक दो साल से, यानी स्टार्टिंग से लेकर के अट्ठारह उन्नीस साल तक कह सकते हैं किशोरावस्था में क्या क्या फेजेज रहते हैं वो आपको बताना है, जो दोस्ती होती है उसको बताना है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, इस पर आपको टिप्पणी करनी है। देखो का है ये भी दस नंबर का है, खा ये भी दस नंबर का, दोनों को मिलाकर के बीस नंबर का होगा। अगर आप एग्जाम में चौथा क्वेश्चन लिख रहे हैं, ये इस वाले क्वेश्चन को लिखेंगे तो आपको दोनों लिखना पड़ेगा, ये नहीं कि आपको एक आता आपने एक लिख दिया, ठीक है। देखिएगा क्या क्या है, अनुप्रस्थ, अनुभागीय और अनुदैर्ध्य डिजाइन। दूसरा है अनुभावनात्मक और विवेचनात्मक शोध, ठीक है। देखिएगा क्वेश्चन इसमें बहुत सारे रिपोर्ट होता है, रिपीट होता है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, सैंड्रा बेम के जेंडर स्कीमा सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। ये जो थिंकर है इसके थिंकर की कोई न कोई सिद्धांत आ सकता है, थ्योरी जरूर आ सकती है, बीस नंबर की है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, एलजीबीटी एलजीबीटी जो समुदाय होता है उसका मनोसामाजिक मुद्दों पर, ये एलजीबीटी वाला क्वेश्चन आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसमें अलग अलग चीजें पूछी जरूर जा सकती है, एलजीबीटी जो समुदाय होता है, ठीक है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, गैर मौखिक व्यवहार में लिंग भेद की व्याख्या कीजिए, ठीक है, बीस नंबर का क्वेश्चन है आपका रहने वाला है। आठवां क्वेश्चन क्या है, को, कोहलबर्ग और गिल गिलिगन, ठीक है, को, कोहलबर्ग और गिलिगन के सिद्धांतों के आधार पर नैतिक विकास और लिंग भेद किसके आधार पर, को, कोहेलबर्ग जो है और गिलिगन जो है, इनके सिद्धांत जो है उसमें नैतिक विकास और लिंग भेद को बताना, ये भी आपका बीस नंबर का क्वेश्चन है। इस हिसाब से आपका टोटल आठ क्वेश्चन आता है और आठ में से आपको पांच लिखना पड़ेगा। ये तो हिंदी मीडियम का था जून 2023 का। चलिए मैं आपको इंग्लिश मीडियम वाला भी Question Paper एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा BPCG 176 जून 2023, ठीक है, जेंडर साइकोलॉजी, ठीक है, Psychology of Gender, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, थ्री आवर्स का एग्जाम होगा, फाइव क्वेश्चन आपको लिखने हैं, ठीक है, एवरी क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का होगा, फोर हंड्रेड वर्ड लिमिट रहेगी। सेक्शन वन में देखिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, दूसरा क्वेश्चन ये रहा, ये भी इसको देख लीजिएगा। बाकी तो मैं हिंदी मीडियम में आपको मैंने दिखा चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री इसको भी आप एक नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में जैसे मैंने बोला था इसमें दो पार्ट रहेगा और दोनों करना पड़ेगा, टेन टेन का हो जाता है। सेक्शन बी में देखिएगा question number five note down कर लीजिएगा, और क्वेश्चन नंबर सिक्स वही आपका एलजीबीटी वाला बताना है, ये कम्युनिटी जो होती है ये इंपॉर्टेंट है, ये रिपीट हो सकता है एग्जाम के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, ठीक है, ये आपको बताना पड़ेगा, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर एट आपका रहेगा, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। तो हिंदी और इंग्लिश का मैंने आपको एक साल का Question Paper दिखा दिया। चलिए मैं आपको एक और भी Question Paper दिखा देता हूँ। सारे क्वेश्चन को लिख लीजिए, क्वेश्चन रिपीट जरूर होता है। देखिएगा अगला हमारा Question Paper है BPCG 176, ये है दिसंबर 2022 का Question Paper. कब का Question Paper है? दिसंबर 2022 का है, ठीक है। यहाँ पर लैंगिक मनोविज्ञान हिंदी मीडियम में अभी क्वेश्चन देख रहे हैं, फिर इंग्लिश बताऊंगा। अधिकतम है यानी सौ नंबर का पेपर, तीन घंटे का पेपर, ठीक है। पांच क्वेश्चन करने हैं, दो पार्ट में रहेगा, ठीक है। सभी जो क्वेश्चन है बीस बीस नंबर के हैं, ठीक है, और चार से पांच पेज लिखना पड़ेगा। पार्ट वन में देखा, पहला हमारा क्वेश्चन देखिएगा, सारे इस जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उनको पढ़ के जरूर जाना, ठीक है। देखिएगा जेंडर शोध में मात्रात्मक विधियों की व्याख्या की, यानी जेंडर शोध में जो मात्रात्मक विधि होती है वो आपको बताना है, बीस नंबर का क्वेश्चन होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, जेंडर के लिए मनोविश्लेषणात्मक दृष्टिकोण पर चर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, मृत्यु दर रोगणिता विरोधाभास क्या है, मृत्यु दर और रोगणिता में लैंगिक अंतर की व्याख्या कीजिए, तीसरा क्वेश्चन है आपका रहने वाला है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, मित्रता, देखो क्वेश्चन रिपीट हो रहा ना, मित्रता को परिभाषित कीजिए, उन कारकों की व्याख्या कीजिए जो रोमांटिक संबंधों के विघटन के बाद मित्रता को बढ़ाने में सहायक होते हैं। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, लगातार दो तीन बार पूछा गया, तो मित्रता वाला जो है इसको अच्छे से पढ़ करके जरूर जाइएगा।
पार्ट दो में देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन क्या है, लिंग भूमिका को परिभाषित कीजिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है। एलिस इर, इल्गी, ठीक है, एलिस इर्गी के सामाजिक भूमिका सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, ठीक है, पांचवा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, लिंग, लैंगिकता और यौन अभिन्यास के बीच अंतर बताना है, डिफरेंस पूछा जा सकता है, रिपीट हो सकता है, लिंग, लैंगिकता और यौन अभिन्यास, ठीक है, इसके बीच डिफरेंस। देखो क्वेश्चन रिपीट हो रहा, सातवां क्वेश्चन देखो आ गया ना, एलजीबीटी समुदाय की वैधानिक स्थिति बताना, यानी इनकी कानूनी स्थिति, वैधानिक स्थिति कैसे बनी हुई है, जो एलजीबीटी जो ग्रुप्स होता है, कम्युनिटी होते हैं, उसको बताना है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, इसमें दो जिसमें टिप्पणी करनी रहती है और दो रहते हैं, का और खा, इसमें से आपको दोनों लिखना पड़ेगा, ठीक है। का क्या है, महिलाओं के नैतिक विकास में गिलिगन का मॉडल क्या है वो बताना है, और खा आपका रहेगा लिंग विकास में सामाजिक ज्ञानात्मक सिद्धांत आपको बताने हैं। तो इस टाइप से टोटल आपसे आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आठ में से आपको क्या करना रहता है, पांच क्वेश्चन करने रहेंगे। चलिए मैं आपको इंग्लिश मीडियम वाला भी Question Paper दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा BPCG 176, ठीक है, ये दिसंबर 2022 का Question Paper जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। Psychology of gender 100 marks का पेपर, थ्री आवर्स की टाइमिंग रहने वाली है, ये सब तो आपको पता ही होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। फाइव क्वेश्चन आपको करने हैं, ठीक है, फोर हंड्रेड वो लिमिट है, सारे जो क्वेश्चन है ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं, ठीक है। सेक्शन वन में देखिएगा, question number one note down कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है, इसको आपको बताना है। Question number third note down कर लीजिएगा, बट आप देख लीजिए हिंदी में तो मैंने बता ही रखा है। क्वेश्चन नंबर फोर इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। फ्रेंडशिप वाला आ सकता है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेक्शन सेकंड में देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स को नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे डिफरेंस ऑफ ये डिफरेंस जो डिफरेंसेस जो बताने रहते हैं आता जरूर है बीस नंबर में। और क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एलजीबीटी कम्युनिटी बीस नंबर का रिपीट हो सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो जो बता रहा हूँ सब पढ़ के जाना है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, गिलिगन मॉडल आपको बताना है, ठीक है, आठ के दो है, ए एंड बी, इनको सारा नोट डाउन कर लीजिएगा। देखो हिंदी और इंग्लिश में क्वेश्चन सेम आता है। देखिए एक चीज मैं बता दूं, आपको जो भी लैंग्वेज आती है आप किसी में भी लिख सकते हैं। मान लीजिए आपने इंग्लिश मीडियम ले रखा तो आप हिंदी में भी पेपर लिख सकते हैं, अगर आपने हिंदी ले रखा तो इंग्लिश में भी पेपर लिख सकते हैं। आप किसी भी मीडियम में एग्जाम को लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको जो ईजी लगता है, जो आसान लगता है उसमें आप जरूर लिख लीजिएगा। और अगर यहाँ तक आए हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार यहाँ पर हमारी क्लासेस मिलती रहेंगी और मैं आपको लगातार इस सब्जेक्ट की भी मैं पढ़ाने की पूरी कोशिश करूंगा, आप जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, चलिए नेक्स्ट Question Paper देख लेते हैं। अगला हमारा Question Paper है BPCG 176, ठीक है, ये जून 2022 का Question Paper, कब का Question Paper है? जून का Question Paper. तीसरा Question Paper मैं दिखा रहा हूँ, देखिएगा BPCG 176 लिंग मनोविज्ञान, आपका जो एग्जाम होगा 100 मार्क्स का पेपर होता है, तीन घंटे का पेपर रहने वाला है। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और इसमें आपको पांच क्वेश्चन करने हैं, दो पार्ट हैं और हर एक पार्ट से तीन करना, एक पार्ट से दो क्वेश्चन करना रहता है। ठीक है, सभी प्रश्नों के अंक क्या समान है, यानी सारे क्वेश्चन 20-20 नंबर के रहते हैं और 400 वर्ड आपको लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिएगा। पहले पार्ट में क्या देखिएगा, क्वेश्चन रिपीट हो गया ना, रोमांटिक संबंधों संबंधों की प्रकृति की व्याख्या कीजिए। डिजिटल युग में रोमांटिक संबंधों का है, भैया आज जो रोमांटिक जो खास तौर से रिलेशनशिप वाला चलता है, ठीक है, इसको बताना है। ठीक है, अरे बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे पहले भी आ चुका है, लगभग तीन Question Paper दिखा है, तीनों में आपको कहीं ना कहीं देखने को मिला ही है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, मनो मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों में लैंगिक यानी सेक्स के अंतरों को स्पष्ट कीजिए, यानी मानसिक स्वास्थ्य में जो लैंगिक मुद्दे हैं उसमें क्या अंतर होता है वो आपको बताना, बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, जेंडर को समझाने में विकासवादी दृष्टिकोण बताना है। ठीक है, विकासवादी दृष्टिकोण पढ़ के जरूर जाना, आ सकता जरूर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, रिपीटेड क्वेश्चन है, आत्म संप्रत्यय और जेंडर के बीच संबंध बताना, ये भी रिपीट हो रहा। तो वही मैं बता रहा हूँ कि IGNOU में क्वेश्चन बहुत सारे रिपीट होते हैं और जो जो मैं बता रहा हूँ अगर आप उनको पढ़ करके जाएंगे तो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। भाग पार्ट सेकंड में देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या देखा, लिंग लैंगिकता संबंधी अंतरों पर सामाजिक विकास परिप्रेक्ष्य की चर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है। छठा क्वेश्चन देखिएगा, कार्यस्थल के विभिन्न क्षेत्रों में लिंग संबंधित मुद्दों की चर्चा कीजिए, ये भी आपका कितने नंबर का क्वेश्चन है, बीस नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। ठीक है, सातवां क्वेश्चन देखिएगा, बाल्यावस्था में संचार की पारस्परिक शैलियों का वर्णन कीजिए, ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन आठवां हमारा क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में समुचित टिप्पणी करना है, का और खा दोनों है, लिंग भेदभाव और महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के कारण। इन सारे क्वेश्चनों को आप लिख लो और इन सारे क्वेश्चन को आप जरूर पढ़ के जाना। अगर आप पढ़ के जाओगे तो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी, खास तौर से इस IGNOU के एग्जाम में। जितना मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ इनको ही अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो आपको जरूर IGNOU एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी और आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा और आप एग्जाम में सेवेंटी से एट्टी, एट्टी प्लस भी मार्क्स ला सकते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले के लिए देख लेगा BPCG 176 जून 2022 का Question Paper है, Psychology of Gender 100 मार्क्स का पेपर, थ्री आवर्स का पेपर, फाइव क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं। सेम ये जो नोट्स रहता है इसको आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा एग्जाम में। सेक्शन वन में देखिएगा, पहला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी मार्क्स का है, नोट डाउन कर लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन हमारा है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, sex differences of mental health बताना है, इश्यूज, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर ठीक है, इसको भी नोट डाउन करें। इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट आप इनको जरूर देख लीजिएगा, वैसे हिंदी मीडियम में मैंने आपको बता रखा, उससे आपके आसानी से समझ में आ जाएगा। सेक्शन बी देखिएगा, ठीक है, देखो अगर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अगर आप क्वेश्चन को देखते हैं तो आपको समझने में आसानी रहेगी क्या पूछ रहा। बाई लैंग्वेज में पेपर आप देखेंगे तो आपको ज्यादा मदद रहेगी। देखिएगा पांचों क्वेश्चन भी नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ पर सेक्स, जेंडर और ये बहुत बार पूछेगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी मार्क्स क्वेश्चन पांचों देखेगा। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, ठीक है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। वर्क प्लेस, ठीक है, उस पर बताना किस प्रकार से जेंडर आधारित हिंसा को लेकर के। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। लास्ट हमारा रहेगा question number eight. Question number eight में जो शॉर्ट नोट लिखना था, शॉर्ट नोट आपको ए एंड बी दोनों पर लिखना पड़ेगा। ये नहीं कि आपको ए, जैसे ए टेन मार्क्स का है और बी भी आपका टेन मार्क्स का होगा, टोटल दोनों को मिलाकर के ट्वेंटी मार्क्स बनता है। तो आपको ए आठवां क्वेश्चन जो आता है इस टाइप से जो शॉर्ट नोट आएगा और ए एंड बी आएगा तो आपको दोनों लिखना पड़ेगा। ये नहीं कि आपको ए आता है तो आपने लिख दिया, बी को छोड़ दिया, ऐसा नहीं चलेगा, आपको दोनों ही क्वेश्चन लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको जरूर करके जाइएगा, अगर आप इसको पढ़ के जाते हैं तो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। और हिंदी और इंग्लिश मैंने दोनों मीडियम में आपको Question Paper दिखा दिया है। यहाँ तक अगर आप है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। समय मिलेगा तो इसकी हम क्लास जरूर करवा देंगे, वैसे भी इस क्लास जरूर करवा दूंगा, उससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। और जो जो मैंने आपको Question Paper दिखाया है सारे क्वेश्चन आप इनको जरूर पढ़ के जाइएगा, इससे आपको मदद ज्यादा से ज्यादा मिल सकती है, ठीक है। तीन Question Paper है तीन साल के, इस, इससे इसको अच्छे से रिपीट कर लीजिएगा। और आपको कौन सा प्रीवियस ईयर का Question Paper चाहिए मुझे जरूर बता दीजिएगा, उसके लिए मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा, ठीक है। Thank you.